नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 23 नवंबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। विशेष राज्य के दर्जा के लिए केंद्र से अनुरोध का प्रस्ताव कैबिनेट से पास। Makhana व्यंजन प्रतियोगिता में भाग लेकर जीते आकर्षक पुरस्कार। फसल अवशेष प्रबंधन हेतु किसानों के लिए आवश्यक सूचना। आज से Bihar के अलग अलग जगहों से कई ट्रेनों का होगा परिचालन। आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाएगा टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। IDBI Bank में 2100 पदों पर निकली भर्ती। IDBI Bank ने junior assistant manager grade O और एग्जीक्यूटिव के कुल 2100 पदों के लिए भर्ती निकाली है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह बैंक की आधिकारिक वेबसाइट idbibank.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को जूनियर असिस्टेंट मैनेजर पदों के लिए न्यूनतम 60 फीसदी अंकों के साथ स्नातक होना चाहिए, लेकिन एग्जीक्यूटिव पदों के लिए सिर्फ उत्तीर्ण होना ही आवश्यक है। दोनों ही पदों के लिए उम्मीदवारों की आयु 20 से 25 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख लें। Makhana व्यंजन प्रतियोगिता में भाग लेकर जीते आकर्षक पुरस्कार। Bihar सरकार के कृषि विभाग के उद्यान निदेशालय के द्वारा Makhana महोत्सव आयोजित किया जाने वाला है। बता दें कि इस Makhana महोत्सव 2023 का आयोजन Bihar की राजधानी patna में गांधी मैदान में स्थित ज्ञान भवन में किया जाएगा। बता दें कि यह कार्यक्रम दो दिवसीय होने वाला है, जो कि 1 दिसंबर और 2 दिसंबर 2023 को आयोजित किया जाएगा। वहीं इस दौरान इस कार्यक्रम में Makhana व्यंजन प्रतियोगिता भी आयोजित किया जाएगा, जिसमें सफल प्रतिभागियों को आकर्षक पुरस्कार दिए जाएंगे। बता दें कि इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए आयु 18 वर्ष से अधिक निर्धारित की गई है और इसमें सभी महिला और पुरुष भाग ले सकते हैं। बता दें कि इस प्रतियोगिता में व्यंजन मखाने, स्नैक्स, Makhana डेजर्ट्स और Makhana मेन कोर्स की श्रेणी में बनाना है। यह व्यंजन अपने घर से अपने बर्तन में पकाकर लाना है। इच्छुक लोग जो इसमें भाग लेना चाहते हैं वह उद्यान निदेशालय के वेबसाइट www.horticulture.bihar.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस प्रतियोगिता का पहला राउंड 28 नवंबर को कृषि भवन मीठापुर patna में होगा और व्यंजनों का मूल्यांकन निर्णायक मंडल वार किया जाएगा, जिसके बाद चयनित प्रतिभागी फाइनल राउंड में दिनांक 2 दिसंबर 2023 को ज्ञान भवन patna में आयोजित महोत्सव में भाग लेंगे। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उद्यान निदेशालय के वेबसाइट और नौ चार तीन एक आठ एक आठ नौ छह छह पर संपर्क कर सकते हैं। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे रोहतासगढ़ किला के बारे में। kaimur की पहाड़ियों में स्थित रोहतासगढ़ किला Bihar के कई अतुल्य विरासतों में से एक है। इसके परिसर में अनेक इमारतें हैं जिनकी भव्यता देखने योग्य है। रोहतासगढ़ का किला काफी भव्य है। इस किले का घेरा 28 वर्ग मील तक फैला हुआ है और इसमें कुल तिरासी दरवाजे हैं, जिनमें मुख्य चार घोड़ा घाट, राजघाट, कथौतिया घाट व मेढ़ा घाट है। प्रवेश द्वार पर निर्मित हाथी दरवाजों के बुर्ज, दीवारों पर पेंटिंग अद्भुत है। रंगमहल, शीश महल, पंचमहल, खूंटा महल आईना महल, रानी का झरोखा, मान सिंह की कचहरी आज भी मौजूद है। परिसर में अनेक इमारतें हैं जिनकी भव्यता देखी जा सकती है। ऐसा कहा जाता है कि इस किले का निर्माण सूर्यवंशी राजा हरिश्चंद्र के पुत्र रोहितस्य ने कराया था। यह किला जितना ही भव्य है उतना ही रहस्यमयी भी है। इस किले का अतीत बहुत ही समृद्ध और बलशाली रहा है। इस किले की समृद्ध विरासत ने बहुत सारे राजाओं को अपनी ओर आकर्षित किया है। इस किले के शीर्ष पर पहुंचने के बाद यहाँ की प्राकृतिक खूबसूरती और सोन नदी का विहंगम दृश्य काफी आकर्षक होता है। अतीत के गौरवशाली और वैभवपूर्ण इतिहास को समझने के लिए पर्यटकों को यहाँ एक बार जरूर आना चाहिए। विशेष राज्य के दर्जा के लिए केंद्र से अनुरोध का प्रस्ताव कैबिनेट से पास। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा आयोजित कैबिनेट की बैठक में Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने के लिए केंद्र सरकार से अनुरोध का प्रस्ताव पास कर दिया गया है। इसको लेकर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा गया है कि यदि केंद्र सरकार द्वारा Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाए तो हम इस काम को बहुत कम समय में ही पूरा कर लेंगे। हम लोग Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग वर्ष 2010 से ही कर रहे हैं। इसके लिए 24 नवंबर 2012 को patna के गांधी मैदान में तथा 17 मार्च 2013 को दिल्ली के रामलीला मैदान में Bihar को विशेष राज्य के दर्जे के लिए अधिकार रैली भी की गई थी। हमारी मांग पर तत्कालीन केंद्र सरकार ने इसके लिए रघुराम राजन कमेटी भी बनाई थी, जिसकी रिपोर्ट सितंबर 2013 में प्रकाशित हुई थी, परंतु उस समय भी तत्कालीन केंद्र सरकार ने इसके बारे में कुछ नहीं किया। मई 2017 में भी हम लोगों ने विशेष राज्य का दर्जा देने के लिए केंद्र सरकार को पत्र लिखा था। आज कैबिनेट की बैठक में Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने हेतु केंद्र सरकार से अनुरोध करने का प्रस्ताव पारित किया गया है। मेरा अनुरोध है कि Bihar के लोगों के हित को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार Bihar को शीघ्र विशेष राज्य का दर्जा दे। आज से Bihar के अलग अलग जगहों से कई ट्रेनों का होगा परिचालन। छठ महापर्व के बाद वापस लौटने वाले यात्रियों को लेकर आज से यानी कि 23 नवंबर से रेलवे की ओर से Bihar के अलग अलग जगहों से कई ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है। बता दें कि जिन ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है उनमें गाड़ी संख्या शून्य दो तीन पाँच एक patna आनंद विहार स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य दो दो चार पाँच patna नई दिल्ली स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य दो दो चार सात patna आनंद विहार स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य चार शून्य शून्य एक patna आनंद विहार स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच पाँच patna आनंद विहार स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य चार छः सात सात patna Firozpur cantt special train, गाड़ी संख्या शून्य दो पाँच छः तीन बरौनी नई दिल्ली स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य दो पाँच छः नौ दरभंगा नई दिल्ली स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच दो सात दरभंगा दिल्ली स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य चार शून्य शून्य पाँच जयनगर दिल्ली स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच सात एक जयनगर आनंद विहार स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य चार शून्य दो एक saharsa नई दिल्ली स्पेशल ट्रेन, गाड़ी संख्या शून्य चार पाँच दो सात saharsa Ambala cantt special train, गाड़ी संख्या शून्य नौ छः दो छः Patna Udaipur city special train, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो तीन शून्य patna पुरी स्पेशल ट्रेन समेत कुल 22 ट्रेन के नाम शामिल हैं।
Bihar के सभी जेलों में शुरू होगी यह नई सुविधा। Bihar सरकार के गृह विभाग के द्वारा राज्य के सभी जेलों में एक नई सुविधा शुरू की जाने वाली है। दरअसल बहुत जल्द ही Bihar के सभी कैदी अपने सुबह की शुरुआत रेडियो की धुन सुनकर करेंगे। इसके लिए बहुत जल्द ही जेलों में जेल एफएम रेडियो शुरू की जाने वाली है। मालूम हो कि इसको लेकर पूरा करने के लिए गृह विभाग के कारा एवं सुधार निदेशालय के द्वारा संबंधित जेलों को तिरालीस दशमलव छह तीन लाख रुपए आवंटित किए गए हैं। मालूम हो कि वर्तमान में अभी बक्सर कारा सहित नौ जिले के जेल में रेडियो सेवाएं चलाई जा रही हैं, लेकिन अब बहुत जल्द ही यह रेडियो सेवा राज्य के सभी जेलों में शुरू कर दी जाएगी। बता दें कि अधिकारियों के मुताबिक इसकी परिधि सिर्फ जेल परिसर तक ही रहेगी, जिसमें सुबह सुबह देश प्रेम व भक्ति भावना से जुड़े संगीत सुनने को मिलेंगे। तो वहीं इसके अलावा भजन, संगीत और ज्ञानवर्धक जानकारियां भी सुनने को मिलेंगी। Bihar में एससी, एसटी व पीओसीएसओ एक्ट के कांडों की हर दिन होगी समीक्षा। Bihar सरकार के गृह विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों को निर्देश जारी कर यह जानकारी दी गई है कि अब अनुसूचित जाति, जनजाति एवं पॉक्सो अधिनियम के तहत दर्ज मामलों से जुड़े कांडों में कितने लोगों को सजा मिली है, कितने कांड लंबित हैं और कितने कांडों को निष्पादन किया जा चुका है, सभी को लेकर एक रिपोर्ट तैयार की जाए और उस रिपोर्ट को जिला प्रशासन के माध्यम से गृह विभाग को भेजा जाए। इसके साथ ही विभाग की ओर से जघन्य अपराधों के लिए चलाए जाने वाले स्पीडी ट्रायल और आर्म्स एक्ट से जुड़े कांडों की भी समीक्षा करने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि विभाग की ओर से कांडों की समीक्षा के लिए तय फॉर्मेट भेज दिया गया है। वहीं सबके अलावा सभी जिला पदाधिकारियों को समन, जमानतीय वारंट, गैर जमानतीय वारंट से जुड़े मामलों की समीक्षा करने और उसकी रिपोर्ट तैयार करने का भी निर्देश दिया गया है। मछली के मामले में आत्मनिर्भर हुआ Bihar. चौथे कृषि रोड मैप की रिपोर्ट में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार Bihar अब मछली उत्पादन में लगभग आत्मनिर्भर बन चुका है। बता दें कि Bihar भर में प्रत्येक वर्ष आठ दशमलव शून्य दो लाख मीट्रिक टन मछली की डिमांड है। इसमें वर्तमान में अभी सात दशमलव छह दो लाख मीट्रिक टन मछली का उत्पादन हो रहा है। मालूम हो कि वर्तमान में राज्य में प्रत्येक साल प्रति व्यक्ति छह दशमलव चार छह चार किलोग्राम मछली की खपत हो रही है। वहीं सबके अलावा राज्य भर में अभी सैंतीस दशमलव शून्य पाँच चार पाँच हजार मीट्रिक टन मछलियां दूसरे राज्य में भेजी जा रही है और साथ ही दूसरे राज्यों से Bihar अड़तीस दशमलव चार छह दो हजार मीट्रिक टन मछलियां आ रही हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश भर में Bihar मछली उत्पादन में टॉप चार में शुमार है। इसके साथ ही Bihar में प्रत्येक व्यक्ति के लिए प्रतिवर्ष शून्य दशमलव सात सात ग्राम चिकन उपलब्ध है और प्रत्येक व्यक्ति के लिए प्रतिवर्ष पच्चीस अंडे ही उपलब्ध हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा पार्ट दो के लिए बड़ा निर्देश। Bihar लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा बीते दिन एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर जानकारी देते हुए बताया गया है कि वे सभी टीआरई दो दशमलव शून्य पंजीकृत उम्मीदवार जो पंजीकरण के बाद अपना भुगतान नहीं कर सके, उन्हें तेईस चौबीस नवंबर को अपना भुगतान करने का एक आखिरी मौका दिया गया है, अन्यथा उनका पंजीकरण रद्द कर दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस शिक्षक पदों के लिए भर्ती की प्रक्रिया एक बार फिर से बीपीएससी के द्वारा शुरू की गई है। इसको लेकर बीपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट W W W dot B P S C dot B I Dot N I C dot in पर अधिसूचना जारी कर दी गई है। बता दें कि इसके लिए परीक्षा का आयोजन सात से दस दिसंबर तक किया जाएगा। फसल अवशेष प्रबंधन हेतु किसानों के लिए आवश्यक सूचना। फसल अवशेष प्रबंधन हेतु किसानों के लिए कृषि विभाग के द्वारा आवश्यक सूचना निर्धारित की गई है, जिसके तहत फसल अवशेषों को जलाने से मिट्टी का तापमान बढ़ता है, जिससे मिट्टी में उपलब्ध सूक्ष्म जीवाणु, केचुआ आदि मारे जाते हैं। साथ ही जैविक कार्बन जो पहले से ही हमारी मिट्टी में कम है और भी जलकर नष्ट हो जाते हैं, जिससे कि मिट्टी की उर्वरा शक्ति कम हो जाती है। बता दें कि एक टन पुआल जलाने से वातावरण को कई नुकसान होते हैं, जिनमें तीन kilogram particulate matter, साठ kilogram carbon monoxide, एक हजार चार सौ साठ किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड, एक सौ निन्यानवे किलोग्राम राख, दो किलोग्राम सल्फर डाइऑक्साइड उत्सर्जित होता है। वहीं पुआल जलाने से लोगों को सांस लेने में तकलीफ होती है, नाक में तकलीफ, आंखों में जलन और गले की समस्या होती है। इसके अलावा अगर एक टन पुआल को न जलाकर उसे मिट्टी में मिलाया जाए तो बीस से तीस किलोग्राम नाइट्रोजन, साठ से सौ किलोग्राम पोटाश, पाँच से सात किलोग्राम सल्फर और 600 किलोग्राम ऑर्गेनिक कार्बन प्राप्त होता है। मालूम हो कि पुआल न जलाकर उसका प्रबंधन करने में उपयोगी कृषि यंत्र पर सरकार की ओर से दी जाने वाली अनुदान की राशि को बढ़ा दिया गया है। पंकज त्रिपाठी की फिल्म कड़क सिंह का ट्रेलर जारी, इस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर होगा रिलीज। Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता पंकज त्रिपाठी की नई फिल्म कड़क सिंह का ट्रेलर रिलीज हो गया है। बता दें कि इस फिल्म में पंकज त्रिपाठी ए के श्रीवास्तव का किरदार निभा रहे हैं, जिसे भूलने की बीमारी है और यह बीमारी उसकी बीती जिंदगी के रहस्यों से पर्दा उठाती है। बता दें कि इस फिल्म में पंकज त्रिपाठी के अलावा संजना सांघी, पार्वती और जया एहसन जैसे स्टार कास्ट भी शामिल है। अपने इस फिल्म को लेकर पंकज त्रिपाठी के द्वारा कहा गया कि कड़क सिंह मेरे द्वारा पहले निभाए गए सभी किरदारों से अलग है। वह एक असामान्य चरित्र है और इस तरह के व्यक्तित्व को चित्रित करना बहुत खुशी की बात थी। मुझे कुछ अविश्वसनीय प्रतिभाओं के साथ काम करने का मौका मिला, जिनमें टोनी दा, पार्वती, जया और संजना जैसी युवा और उत्साही प्रतिभाएं शामिल थी। बता दें कि यह फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म जी पाँच पर रिलीज होगी। कंफर्म टिकट से वेटिंग टिकट होने पर परेशान यात्री को रेलवे ने दिया ये जवाब। Bihar की राजधानी patna से कोलकाता जा रहे परिवार के साथ रेल टिकट को लेकर एक अजीब घटना घट गई। दरअसल इस परिवार के द्वारा, जिसमें चार सदस्य हैं, उन्होंने Patna Howrah superfast special train में टिकट लिया था। ऐसे में जब उन्होंने टिकट लिया तो उस दौरान उनकी स्टेटस वेटिंग लिस्ट बयालीस, तिरालीस, चौवालीस और पैंतालीस थी, लेकिन फिर उन्हें बीते दिन सुबह छह इक्यावन बजे मैसेज आया तो उसमें उनका टिकट कंफर्म बताया गया, लेकिन जब चार्ट बना तो उसमें उनका टिकट फिर वेटिंग लिस्ट में दिखाने लगा, जिससे कि परिवार वालों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। वहीं इस बारे में रवि शॉ नामक ट्विटर यूजर ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को टैग करते हुए ट्वीट किया है, जिस पर रेलवे की ओर से रीट्वीट करते हुए जवाब दिया गया है कि महोदय, कृपया ध्यान दें कि यदि अंतिम चार्ट तैयार नहीं किया गया है तो वर्तमान स्थिति बाद के चरण में अपग्रेड डाउनग्रेड हो सकती है।
बांका में सोने की आस में सर्वे फिर हुआ शुरू। Bihar के बांका के जयपुर थाना क्षेत्र के जंदेपंती गांव में सोने की आस में एक बार फिर से भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की टीम के द्वारा सर्वेक्षण कार्य शुरू कर दिया गया है। बता दें कि सर्वेक्षण को लेकर टीम के द्वारा दो किलोमीटर के रेडियस की जमीन की घेराबंदी कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि छह महीने पहले यहाँ हुई खुदाई में काले रंग का पत्थर और सोने की तरह चमकीले धातु मिले थे, जिसे जांच के लिए लैब भेजा गया था। वहीं ऐसी आशंका जताई जा रही है कि यहाँ पाँच सौ वर्ग किलोमीटर के अंदर खनिज संपदा के भंडार हो सकते हैं, लेकिन मालूम हो कि अब तक खजाने की आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन चिन्हित जगहों पर खुदाई जारी है। अब तक आधा दर्जन जगहों के मिट्टी के नमूने को संग्रह कर लैब टेस्टिंग के लिए भेजा जा चुका है। Bihar में बढ़ी ठंड, गिरने लगा तापमान। Bihar के मौसम में बदलाव होना शुरू हो चुका है। इसकी वजह से राज्य के अधिकांश हिस्सों में सुबह के समय कोहरा देखने को मिला। मौसम विभाग के अनुसार सुबह कनकनी रहेगी। पछुआ हवा के कारण तापमान में गिरावट शुरू हो गया है। विभाग के अनुसार अगले पांच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट देखी जा सकती है। मौसम विभाग के अनुसार Bihar में सत्ताईस नवंबर तक मौसम शुष्क बना रहेगा। इस दौरान आसमान पूरी तरीके से साफ रहेगा। हालांकि सुबह और शाम के समय हल्के कोहरे का असर देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग के अनुसार पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव सात से छह किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। इसकी वजह से राज्य के अधिकांश हिस्सों में सुबह के समय हल्के स्तर का कोहरा छाए रहने का आसार है। patna सहित अधिसंख्य भागों में कोहरे व धुंध का प्रभाव बने होने से न्यूनतम तापमान में भी गिरावट आने लगी है। भोजपुर जिले में बनेगा एक और पुलिस अनुमंडल। बहुत जल्दी भोजपुर में एक और पुलिस अनुमंडल का निर्माण किया जाएगा। बता दें कि जिले में पहले से ही तीन पुलिस अनुमंडल हैं। ऐसे में एक और पुलिस अनुमंडल के निर्माण होने से जिले में कुल चार पुलिस अनुमंडल हो जाएंगे। बता दें कि पुलिस अनुमंडल निर्माण को लेकर एसपी प्रमोद कुमार के द्वारा कोइलवर सर्किल को पुलिस अनुमंडल बनाने का प्रस्ताव मुख्यालय को भेज दिया गया है। मालूम हो कि इसमें करीब आधा दर्जन अधिक थाना एवं ओपी को शामिल किया जाएगा। नवसृजित पुलिस अनुमंडल का मुख्यालय भी कोइलवर में ही बनाए जाने की तैयारी है। वर्तमान में जिले में आरा, जगदीशपुर एवं पीरो तीन पुलिस अनुमंडल हैं। इस बारे में भोजपुर एसपी प्रमोद कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि कोइलवर को पुलिस अनुमंडल बनाने का प्रस्ताव मुख्यालय को भेजा गया है। इससे थानों एवं क्षेत्रों में निगरानी बढ़ने के साथ साथ कांडों के अनुसंधान एवं पर्यवेक्षण में भी तेजी आएगी। विशेष राज्य के दर्जा पर बीजेपी का सीएम नीतीश पर हमला। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने वाली सीएम नीतीश की मांग पर करारा हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि राज्य का विकास नीतीश कुमार के सत्ता में रहते हुए संभव नहीं है। Bihar का लगभग अट्ठासी फीसदी बजट केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के द्वारा दी जाती है। इसमें राज्य सरकार की हिस्सेदारी महज बारह फीसदी है। चुनाव आता है तो ये विशेष राज्य के दर्जे की मांग कर रहे हैं, मगर इतने साल मुख्यमंत्री रहते हो गए, इन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा कि Bihar की भलाई के लिए नीतीश कुमार को विशेष आराम की आवश्यकता है, तभी विकास संभव है। नीतीश कुमार कुछ अच्छा काम नहीं करना चाहते हैं। वो अठारह साल मुख्यमंत्री रहे, पंद्रह साल लालू यादव भी सत्ता में रहे, यानी कि तैंतीस साल से सरकार में है। नीतीश कुमार के पास एयरपोर्ट, इंडस्ट्री, रोड के लिए जमीन नहीं है। एक ही सड़क का वो पांच बार उद्घाटन कर रहे हैं। राज्य में फोर लेन एयरपोर्ट, इंडस्ट्री, अस्पताल बनाना ही विकास का पैरामीटर है, मगर वे जमीन नहीं दे रहे।
दानापुर में आज से शुरू हो रही सेना भर्ती रैली। आज यानी कि 23 नवंबर से दानापुर में सेना भर्ती रैली की शुरुआत हो रही है, जो कि 3 दिसंबर तक चलेगी। बता दें कि आज जूनियर कमीशन अफसर और हवलदार की रैली होगी, तो वहीं 24 नवंबर यानी कि कल से 30 नवंबर तक सभी अग्निवीर श्रेणियों की भर्ती होगी और 2 दिसंबर और 3 दिसंबर को अग्निवीर महिला सेना पुलिस की रैली होगी। बता दें कि इस रैली में राज्य के सात जिलों के अभ्यर्थी भाग लेंगे, जिसमें siwan, saran, छपरा, गोपालगंज, vaishali, patna, बक्सर और भोजपुर आरा शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस भर्ती का आयोजन स्थल new KLP ground Chandmari Danapur cantt है। बता दें कि इस रैली में पुरुष रैली के लिए सभी दिन प्रवेश सुबह दो पैंतालीस बजे शुरू होगा, तो वहीं महिला रैली के लिए प्रवेश सुबह तीन बजे से शुरू होगा। इससे जुड़ी विस्तृत जानकारी www.joinindianarmy.nic.in पर ले सकते हैं। शिक्षक अभ्यर्थियों ने बीपीएससी अध्यक्ष का किया घेराव। Bihar में बीपीएससी शिक्षक बहाली के दूसरे चरण के लिए आवेदन करने में अभ्यर्थियों को कई तरह की परेशानी का सामना करना पड़ रहा। दरअसल कई अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके द्वारा ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद भी उन्हें पोर्टल पर भुगतान करने को कहा जा रहा है। इसी बात से परेशान होकर शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा बीते दिन आयोग कार्यालय के बाहर विरोध प्रदर्शन किया गया। उसी दौरान अध्यक्ष अतुल प्रसाद अपनी गाड़ी से कहीं निकल रहे थे, तभी गेट पर अभ्यर्थियों के द्वारा अपनी मांगों को लेकर उनका घेराव किया गया, जिसके बाद अध्यक्ष के द्वारा कुछ अभ्यर्थियों को बुलाया गया और उनकी समस्याएं सुनी, जिसके बाद उन्होंने सकारात्मक आश्वासन दिया। इसके बाद अभ्यर्थी अतुल प्रसाद जिंदाबाद का नारा लगाते हुए वापस घर लौटे। बता दें कि इस दौरान अतुल प्रसाद के द्वारा आश्वासन देते हुए कहा गया कि उनके लिए पेमेंट गेटवे 25 नवंबर के पहले एक से दो दिनों तक के लिए खोला जाएगा। प्रशांत किशोर का तेजस्वी यादव पर जोरदार हमला। जनसुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य द्वारा उन पर दिए अपमानजनक बयान पर बुधवार को जवाब देते हुए कहा गया कि लालू जी के बेटे, उनकी बेटी, उनके नाती, उनके घर पर काम करने वाले लोगों पर अगर मैं बयान पर बयान देने लग जाऊं तो अब तो हो गया, मेरे ऊपर जिसको जो बयान देना है दे। मैंने जो बात कही उसे रोज दोहरा रहा हूँ, आज भी कह रहा हूँ। मैंने ये नहीं कहा है कि तेजस्वी यादव अच्छे हैं, खराब हैं, ज्ञानी हैं या मूर्ख हैं। मैंने बस ये कहा है कि उनकी पहचान बस इतनी है कि वो लालू यादव के लड़के हैं। मैंने कहा कि वो नौवीं फेल है, अगर वो नहीं है तो कैमरे के सामने आकर बोल दे कि पीएचडी किए हुए हैं। मैंने उनके क्रिकेट करियर की भी बात कही थी। पत्रकारों से मैंने कहा भी कि उनकी पहचान बस इतनी है कि वो लालू यादव के लड़के हैं। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव ने पढ़ाई के क्षेत्र में, खेलकूद के क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में अगर पराक्रम किया है तो बता दे, उसको हम लोग सीख कर नोट कर लेंगे। आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाएगा टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला। आज यानी कि 23 नवंबर से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का आगाज हो रहा है। बता दें कि सीरीज का पहला मुकाबला आज विशाखापट्टनम में खेला जाएगा। वहीं दूसरा मैच 26 नवंबर को तिरुवनंतपुरम में, तीसरा मैच 28 नवंबर को गुवाहाटी में, चौथा मैच 1 दिसंबर को रायपुर में और पांचवां अंतिम मैच 3 दिसंबर को बेंगलुरु में खेला जाएगा। बता दें कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की चयन समिति के द्वारा इस सीरीज के लिए भारतीय टीम का कप्तान सूर्य कुमार यादव को चुना गया है। वहीं इसके अलावा इस टीम में यशस्वी जायसवाल, तिलक वर्मा, रिंकू सिंह, जितेश शर्मा और शिवम दुबे को जगह दी गई है। वहीं सीरीज में सीनियर खिलाड़ियों का आराम दिया गया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत में उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ। साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता निराद सी चौधरी ने उन्नीस सौ संतानवे में अपने जीवन के 100 वर्ष पूरे किए। जी बीस की बैठक 2002 में नई दिल्ली में शुरू हुई। भारत में जन्मे प्रसिद्ध बांग्ला तथा अंग्रेजी लेखक और विद्वान नीरद चंद्र चौधरी का जन्म अठारह सौ संतानवे में हुआ। हिंदी दशक के प्रमुख यशस्वी कथाकार कृष्ण चंद्र का जन्म 1914 में हुआ। आध्यात्मिक गुरु साई बाबा का जन्म 1926 में हुआ। प्रसिद्ध पार्श्व गायिका गीता दत्त का जन्म 1930 में हुआ। क्रांतिकारी लेखक, इतिहासकार तथा पत्रकार सखाराम गणेश देउस्कर का निधन 1912 में हुआ। वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस का निधन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ। संसद के लोकसभा सदस्य और संस्कृत के विद्वान साथ ही आर्य समाज के नेता के रूप में प्रसिद्ध प्रकाश वीर शास्त्री का निधन उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे पीएम नरेंद्र मोदी के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे पीएम नरेंद्र मोदी के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लिखा गया एक फर्जी पत्र सोशल मीडिया पर घूम रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र प्रधानमंत्री ने नहीं लिखा है। प्रधानमंत्री द्वारा लिखे गए मूल पत्र में डिजिटल हेरफेर किया गया है। यूट्यूब पर अब आप खेल पाएंगे गेम। गूगल का वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म यूट्यूब एक नए फीचर की टेस्टिंग कर रहा है जो व्यूअर्स को प्लेटफॉर्म पर बिना गेम को डाउनलोड और इंस्टॉल कर खेलने की इजाजत देगा। कंपनी प्लेबल्स नाम के एक फीचर पर काम कर रही है। सितंबर में कंपनी ने इस बात की घोषणा की थी कि व्यूअर्स प्लेटफॉर्म पर H T M L पाँच बेस्ड गेम्स को मोबाइल और डेस्कटॉप दोनों पर खेल पाएंगे। फिलहाल ये फीचर कुछ लिमिटेड यूजर्स के लिए उपलब्ध है। नए फीचर के तहत आप आठ ball billiards classic, angry birds showdown, basketball, F R V R, brain out, cannon balls three D, carrom clash club bust three D, colour pixel art, crazy caves, cube tower, daily crossword, daily solitaire, scooter extreme, stack bounce और स्टेट डॉट I ओ शामिल है। कंपनी ने कहा कि यूजर्स इन्हें डेस्कटॉप पर भी खेल सकते हैं। यूट्यूब का कहना है कि यूजर्स प्लेबल्स को अपनी होम स्क्रीन पर स्क्रॉल करके या एक्सप्लोर मेनू में प्लेबल्स लिंक के माध्यम से पा सकते हैं। यदि आप वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म पर गेम देखने में रुचि नहीं रखते हैं तो इस सुविधा को बंद करने का विकल्प भी है। फिलहाल गूगल ने इस बारे में कोई जानकारी साझा नहीं की है कि प्लेबल्स कब लॉन्च किया जाएगा।
जम्मू कश्मीर के राजौरी में आतंकियों के साथ एनकाउंटर में दो जवान शहीद। बीते दिन बुधवार को जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले में आतंकवादियों के साथ हुए मुठभेड़ में दो जवान शहीद हो गए। बता दें कि इस बारे में पुलिस के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार धर्मशाल के बाजीमाल इलाके में सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस की संयुक्त घेराबंदी और तलाश अभियान के दौरान हुए मुठभेड़ में सुरक्षा बलों के द्वारा मौके पर दो आतंकियों को ढेर कर दिया गया। तो इसके साथ ही इस दौरान इस मुठभेड़ में एक अधिकारी और एक सैनिक की भी जान चली गई। वहीं एक अन्य सुरक्षाकर्मी घायल हो गए, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी पीटीआई यानी कि प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के द्वारा भी शेयर की गई है। जून से बदल जाएगा यूजीसी नेट का सिलेबस। यूजीसी के अध्यक्ष प्रोफेसर एम जगदीश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यूजीसी नेट के सिलेबस में बदलाव किया जा रहा। उन्होंने कहा कि तिरासी विषयों का अपडेट सिलेबस जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। बता दें कि विशेषज्ञों की समिति के द्वारा नए सिलेबस में बहुविषयक दृष्टिकोण और समग्र शिक्षा पर ध्यान केंद्रित किया गया है। वहां अब बहुत जल्द ही नया सिलेबस का ड्राफ्ट राज्य और विश्वविद्यालयों के साथ साझा करने के साथ इसे यूजीसी वेबसाइट पर भी अपलोड कर दिया जाएगा। मालूम हो कि इस नए सिलेबस के बदलाव को मंजूरी तीन नवंबर को ही बैठक में दी गई थी। ऐसे में अब इसको लेकर यूजीसी के द्वारा एक विशेषज्ञ कमेटी का गठन किया जाएगा और इसकी प्रक्रिया शुरू की जाएगी। मालूम हो कि जिन तिरासी विषयों के सिलेबस को अपडेट किया गया है उनमें मानविकी और सामाजिक विज्ञान, भारतीय व कुछ विदेशी हवाएं, साथ ही कुछ विज्ञान संबंधी विषय शामिल है। बता दें कि यह परीक्षा साल में दो बार आयोजित की जाती है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में आईसीसी विश्व कप 2023 का खिताब किस टीम ने अपने नाम किया है? Option A Bharat, option B Australia, option C South Africa, option D New Zealand. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। अगला सवाल, हाल ही में रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कहां में एयर शो में भारत का प्रतिनिधित्व किया है? Option A Dubai, option B Abu Dhabi, option C Singapore, option D Maldives. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दुबई। अगला सवाल, जयप्रकाश नारायण के जीवन पर आधारित पुस्तक जयप्रकाश के लेखक कौन है? Option A Vinod Sahay, option B Shivpujan Sahay, option C Ramvriksh Benipuri, option D Amit Kumar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रामवृक्ष बेनीपुरी। अगला सवाल, Bihar के किसान चाची के जीवन पर कौन सा सीरियल है? Option A Rajkumari, option B Kisan Chachi, option C Kasturi, option D Bahu Beti.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कस्तूरी। अगला सवाल, राज्य का समूचा प्रशासन निम्न में से किसके नाम से चलाया जाता है? ऑप्शन ए मुख्यमंत्री, ऑप्शन बी राज्यपाल, ऑप्शन सी मंत्री परिषद, ऑप्शन डी मुख्य सचिव। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राज्यपाल। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है नंद कुमार सिंह, कस्तूरी शर्मा, सुरेंद्र कुमार, राजकिशोर महतो, रंजीत मिश्रा, वेद प्रकाश सिंह, मोहम्मद फहीम, नुनू गोलू कुमार, राजीव कुमार, राजा कुमार, अफरोज मंसूरी, विवेक मिश्रा, अनवर करीम खान, चंद्रदीप, राकेश कुमार, नौसद अंसारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले टी ट्वेंटी सीरीज में किस टीम का पलड़ा भारी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।